Good morning students, welcome back to my channel Dreams Make Real. बच्चों, my name is Deepali और आज मैं आप लोगों को आपकी क्लास फर्स्ट की मैथ की WORKSHEET आई है, WORKSHEET नंबर 179, जिसकी डेट 26 फरवरी 2021 रहेगी। और इसमें बच्चों हम लोग let's measure with hand span, यानी कि अपने हाथ से कोई चीज़ हम कैसे नापते हैं वो जानेंगे। पिछली WORKSHEET में भी हमने यही पढ़ा था और आज भी हम इसी की प्रैक्टिस करने वाले हैं। देखिए जैसे कि एक पेंसिल है, किस तरह से ये बच्चा जो है पेंसिल को अपने हाथ की बिला हाथ की नपाई से नाप रहा है। देखो एक बलिस्त यहाँ पूरा हो रहा है, फिर दो बलिस्त यहाँ पूरा हो रहा है। तो प्यारे बच्चों, पिछली WORKSHEET में हमने अपने हाथ के नाप के टुकड़े से कुछ चीज़ों की लंबाई का अंदाज़ा लगाया था, तो आज हम अपने हाथ की सहायता से कुछ और नापना सीखेंगे। सोनू आज अपने घर की चीज़ों को नापकर यह पता लगाना चाहता है कि किस वस्तु की लंबाई कितने बालिस्त है। सोनू ने पेंसिल की लंबाई नापने के लिए दिए गए चित्र की तरह अपने हाथ से नापना शुरू किया। एक बालिस्त या एक हैंडस्पन जहाँ ख़त्म होता है वहाँ पर पेंसिल का निशान लगाया और वहीं से ही दूसरा निशान और वहीं से ही उसने अपना हाथ दोबारा रखकर दोबारा नापना शुरू किया। इस तरह से उसने पेंसिल की लंबाई को नापा। जैसे कि ये पेंसिल की लंबाई है, आपका हाथ ये है बच्चों, आपका यहाँ पे एक हाथ पूरा हो रहा है, यहाँ पर एक निशान लगा लो जहाँ पर ख़त्म हो रहा है, फिर यहीं से ही दूसरा अपना बालिस्त शुरू करो। इस तरह से आप अपनी चीज़ों को, किसी भी चीज़ों को नाप सकते हैं। घर में आप कोई भी चीज़ नाप सकते हैं, दरवाजे की लंबाई, खिड़की की लंबाई, या फिर कोई आपकी किताब है उसकी लंबाई। तो आप बच्चे ये काम ज़रूर करना, क्योंकि आपको ऐसा नापना आना चाहिए। कितनी बार हमारे पास स्केल नहीं होता, नापने के लिए कुछ सामान नहीं होता, तो हम अपने हाथ से अंदाज़ा लगा लेते हैं, अनुमान लगा लेते हैं कि उसकी लंबाई कितनी है। तो बच्चों तालिका में दी गई चीज़ों को अपने बालिस्त से आपको नाप कर बताना है। देखो कुछ चीज़ें दी गई हैं, बेलन दिया गया है, चम्मच दी गई है और पेंसिल बॉक्स हमें दिया गया है, चटाई और टूथब्रश। इनकी लंबाई नापकर आपको बतानी है कि कितने बालिस्त के बराबर है, कितने से थोड़ा कम है, कितने से ज़्यादा है। तो जैसे कि ये बेलन नापा तीन बालिस्त से थोड़ा सा लंबा है। देखो बालिस्त यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, थोड़ा सा लंबा है। इसी तरह से आपको स्पून नापनी है। अगर आप यहाँ से नापना स्टार्ट करोगे बच्चों, देखो एक हाथ बालिस्त यहाँ पूरा हो जाता है आपका और एक बालिस्त यहाँ पूरा हो जाएगा, तो दो बालिस्त से थोड़ा सा लंबा है। आप लोग ये लिख देना, दो बालिस्त से थोड़ा लंबा है पेंसिल। किसी का हाथ छोटा होता है, किसी का बड़ा होता है बच्चों, ये सिर्फ एक अनुमान लग से मैं आपको बता रही हूँ। इसी तरह से पेंसिल बॉक्स जब आप नापोगे, देखो तो एक बालिस्त आपका यहाँ पूरा हो रहा है, दूसरा बालिस्त आपका यहाँ पूरा हो रहा है, तीसरा, तो आप क्या लिखोगे कि तीन बालिस्त के बराबर है, तीन बालिस्त के बराबर है। हर एक बच्चे का हाथ छोटा बड़ा होता है बच्चों, तो आपका बालिश्त भी छोटा बड़ा हो सकता है। चटाई आप नाप देना, देखो एक बालिश्त, दो बालिश्त, तीन बालिश्त, चार बालिश्त, तो आप लिख देना कि चार बालिश्त के बराबर है। आप लेकिन नाप का ज़रूर लिखना, मेरे वाला नहीं लिखना है आपको, क्योंकि मेरे और आपके हाथ में अंतर होगा बच्चों। आप अपने हाथ से नाप कर तब लिखना। इसी तरह से आपको टूथब्रश का देखना है, आपको लिखना है कि एक बालिश्त से थोड़ा सा कम है या ज़्यादा है, एक बालिश्त से कम है। अगर छोटा ब्रश है तो कम होगा, बड़ा है तो थोड़ा ज़्यादा होगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप अपने हाथ के अकॉर्डिंग देखना। ये मैंने सिर्फ आपको अंदाज़ा बता दिया कि हम किस तरह से नापते हैं। साथ ही आपको अपनी गणित की अभ्यास पुस्तिका में से एक सौ एक, एक सौ दो पृष्ठ भी करना है, एक सौ एक और एक सौ दो। अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों को बताइए कि बालिश्त के अलावा हम बाजू और कदमों से भी लंबाई नाप सकती हैं। इसके अलावा हम और किन किन चीज़ों के द्वारा लंबाई नाप सकते हैं, उनकी एक सूची बनाने के लिए आप बच्चों को प्रेरित कीजिए कि अगर हमें कोई भी लंबाई नापनी है तो हमें उसे किस किस चीज़ से नाप सकते हैं। पैरों के कदमों से नाप सकते हैं, एक कदम दो कदम है ना, बालिश से नाप सकते हैं। तो आपको इस तरह से अपने बच्चों को समझाना है। तो आज के लिए आपकी ये छोटी सी WRKSHEET थी। वीडियो अच्छी लग रही है तो उसको लाइक ज़रूर करना। Thank you बच्चों।